जो लोग कहते हैं ना जी पासपूर का फॉर्म भरने के अलग पैसे अपॉइटमेंट उठाने के अलग पैसे ऐसा कुछ ही नहीं होता है 1550 पर आपका फॉर्म भरा जाता है आपकी अपॉइंट्मेंट भी उठाई जाती है जिस दिन आप अपने अपॉइंटमेंट में जाते हो उस दिन आपको अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और उनकी फूटो कॉपी अपने साथ लेके जाने हो पर बाइस तो बचंड़ भी तरीका है काई मामने तरह लोग पचाप पिता सार अपकी लेने थे पासपूर्ट बनाने के ना जादा जल्दी चाहिएदा पासपूर्ट ततकाल चाहिएदा उननों एक हैगा कि सिद्धा सी चंड़ीगण जाकी बनाई है उसके अंदर भी आप अपना फॉर्म ऑनलाइन फिल कर सकते हैं जरूरी नहीं कि आप किसी और से बनाए वो फॉर्म भी आप ऑनलाइन फिल करते ह इसके लिए आपको किसी और के पास नहीं जानागी तो वह भी आपको आपको सी मॉइल के अंदर हो नहीं हो जाए जिसके पासपोर्ट किसी का तब बनता है अगर कोई बच्चा जैसे 18 साल का बच्चा है वह 15 साल की एज क्रॉस करके 18 तक होने वाला है जिसके पास दस्वी क अगर आप अपना लास्ट दो साल से टेक्स वह नहीं जाए लोग पिर ना उसे थोड़ी डाउटफुल नजों से देखते स्पेशली गल्फ कंट्रीज में ना इसे पासपोर्टों का फी डाउटफुल नजों से देगा जाते हैं कई लोग ना पासपोर्ट से एसे हटवान कि ना पचास-पचास साल पर भी देते हैं आपको यह बात पता है पासपोर्ट बनान स्यादा पासपोर्ट से पाज़ा हजार पे सिर्फ नौन इसीर क्राउड दे लेंगे फिर एजन्ट लेंदेने पंजा है अगर आप अपना लास्ट दो साल से टेक्स भर रहे हैं इंकम सशिकल जी ओनियर देख रहे हो ते मैं हां रावरंदर सिंग बैनी पाल आज एक बड़ा एहम ते खास प्रोग्राम तो आ डिली लेके आया जागरुक रहो जागरुक रहो दे इस प्रोग्राम देवेच चसीत्वा नू वीजा देनार्स बंदत हार एक जानकारी महया क्राम क्यूंकि इना दिना देविच देखया एह जाना ता हर कोई बाहर चाओं दा पर उना दे कोल प्रोपर जानकारी नहीं है कई बार तुसी गल्त थांते जाके फ़ास जान देओ तत्वा नू ठग लेया जान दा तो अड़ी ठगगी ना होवे तो अड़ा पैसा सही थांते ल वह आज मेरे नालने अशोक सिंग जी अशोक जी बहुँ हर वह स्वागत है। शोक जी जिस तरीके दिननों मैं की हैओ कि बहुत जिड़े लोक ने न की पिंडा दे वीच भी देखलो के हरका रदे वीचे हंदा हरका रदे बच्चे नों हंदा की मैं बाहर जाना। गलत पासे चले जन्द एैं, या ए देख ले जन्द कि इस बंदे नूँ जादा जानकारी नीए, या न लोट लेना, तो जिड़े लोक ने, उ लोट ए ना जान, जह अपा सब तो पहला गल करिये, क्योंकि A तो लेके Z तक अशी तो आड़े तो सारी जानकारी कमपलीट लेना पहला मैंनू लगदा है कि जित्थो तो एक गल्दी शुरुआत हुन दिया है जे बार जाना तो सब तो एक बेसिक जी चीज है कि पास्पोर्ट तो अडिको होना चाहिए जै आप पास्पोर्ट नू एमन के तो शुरू कर लिए पास्पोर्ट बारे जेकर तुसी साधे के बेस पे हो जाता है कि अपका वीजा होगा यज़ैनी होगा वो डिसाइड करने वाला ही पास्पोड होता है ठीक है अब आते हैं कि पास्पोर्ट बनाने में कितना अच्छा मतलब तुसी पास्पोर्ट दे भीकितने टाइम बन जाते हैं उसक्राइब का जो आपीशल टाइम है वह एक महिने दो महिने के पिछे एरिया में नहीं रह रहे तो एक मेने के अंदर आपका पासपोर्ट आपके हाथ में आ जाता है जिसकी फीस 1550 रुपे हैं पर लोगों ने करा क्या है कि पासपोर्ट बनाने को इतना बड़ा हुआ बना दिया है ना कि लोगों के दिम में की डर होता है कि जी मेरे आपका पासपोर्ट बहुत अराम से बन जाता है जिसकी फीस 1500 रुपे होती है अगर आप साइबर कैफे जाके फॉर्म भरवाते हैं तो वो लोग इसके दो दो तीन-तीन हजार उपर भी चार्ज करते हैं मैं देखिया कि यह फॉर्म भी प्रवा कह दें दें कि फॉर्म भी इससे बचने के बहुत अच्छा तरीका है आज की डेट अंदर आज की जो जनरेशन है वो मॉबाइल फ्रेंडली जनरेशन है अगर आप कोई भी चीछ रहो ना तो आपको मॉबाइल पर मिल जाती है आपको कुछ नहीं करना मॉबाइल पर जाके पासपोर्ट सेवा आपको होती है जो भी मॉबाइल चलाओंता हो आप किया अपको पर चांगता अवे करते हैं जो लोग केते हैं जो लोग कहते हैं यह परने के यलग पैसे अपोंगमेंट उठाने के पैसे ऐसा कुछ पारी 살Kit नहीं होता है 15,50 पर बर लगा कि अजया यह जाता है आपकी खर्चा 5,000 पे लोगा आपसे 10,000 पे लोगा वही है जितना लोग जागरु कोंगे उतना पता होगा लोगों को पता ही नहीं है कि यह पासपोर्ट हम बहुत असानी से अपने मोगाईल से बना सकते हैं मोगाईल ते फिर एवी यह अंदियां चीज़ां कि जड़े डॉकुमें नंबर आपका एड्रेस यह जानकारी मांगता है आपसे कोई डॉक्यूमेंट है वह अपने साथ लेके जानी होती है बस यह अगर नहीं पता होगा तो इसके लिए लिए जाएंगे पैसे अब लोग आज के लिए लिए लगता है लोग को हाड़ बनी जो होती है किसी की अप आपने हाथ में लेना बड़ा सान काम लगता है लोगों को पता है कि सामने वाले को जानकारी नहीं है उससे 5-10 जार लोग कई मामले में ता लोग 50-50 आरप बनाने के नाम पे अगर आपके जानकारी आपको देने आपका पास्पोर्ट आपके हाथ ने ता मैं लो लू लाग आपके जानकारी इसके अंदर जानकारी आपका नाम, आपके पिताजी का नाम, आपका एडरेस, मदर का नाम, अगर मेरिड है इस तो इलाब हो फूश नहीं पोछ देता है जो आपके हम सिलेक्र करने कि आपके पासपौर्ट सिवा के निस हिले हैं और वोग अपे ऑप भा जाते हैं अच्छा कई बर केंदे हैं जमें हुन मेंता ओफिस चंडीगड़ हो गया पासपोर्ट दा एक पट्याले भी दफ्तर है गया इदर अम्रिस सर्वी है गया लोकानों यह लाग दा कि जादा जल्दी चाहिदा पासपोर्ट ततकाल चाहिदा ता उननों एक है गया कि स आफ ऑनलाइन फिल कर सकते हैं जरूरी नहीं कि आपके और से वहां पर ऑप्ष्ण आते हैं नॉर्मल और ततकाल का जो आपकी रिकुर्मेंट है अगर आपको नॉर्मल पासपोर्ट चाहिए आप नॉर्मल बेकरें अपको ततकाल करें उसकी फीस आप एक्ट्रा पेकर क कर स उसके लिए भी आपको किसी और के पास नहीं जाने है वह भी आपको उसी मॉवाइल के अंदर हो नहीं हो चीज अच्छा एक दूक होर सवाल ले है शोग जी विजे में फोटो किस तरीक के दिना आड़ा क्योंकि जे वीज़ादी फोटो आप देखते हो वाइट बैक ग्राउ उसके अंदर फोटो का भी यह है कि लोग करते क्यां कई बार अन प्रोफेशनली चले जाते हैं आप अच्छे से स्मार्ट कपड़े पहन के जाओ क्योंकि वह पासपोर्ट यह जो आपके साथ 10 साल तक रहेगा 10 साल रहनी है लोग उस फोटो के साफ से आपको जज़ कर रहे हैं तो उसके अंदर आप स्मार्ट सबन के जाएं फॉर्मल अटायर डाल के जाएं अपने आपको वेल गुरूम करके जाएं उस पर इस पर आपके वह फोटो किशनी वह फोटो ही आपके वहीं पर होनी एक साइन दा शोक जी बड़ा पंगा पेंदा कई लोग का दे अंदर पड़े लिखे अंसान को अगर आपको जज़ करना तो आप उसके साइन से जज़ करते हो अगर उसके साइन अच्छे हैं ठीक है तो आपको उसकी एड्यूकेशनल बैक्राण का पार चलता है कि हां तो हमेशा पासपोर्ट के अंदर कोशिच करने कि आपके साइन बड़े अ इस एर और नावनीर का फरक होता है यह आपके टूटली काग्जों पर डिपेंड होता है इस एर पासपोर्ट जो होता है इमिगरेशन चेक रिकॉयर यह पासपोर्ट किसी का तब बनता है अगर कोई बच्चा जैसे 18 साल का बच्चा है वह 15 साल की एज क्रॉस करके 18 तक होन लेकिन इंग तब उसका इस एर पासपोर्ट बनता है वरना सबका 9 इंशहें पासपोर्ट बनता है यह इंशेया पासपोर्ट बनता जब आप अपनी एजुकेश्नल कॉलिफिकेशन नहीं पर आप पाते है ठीक है उन्होंनों पता नहीं लगा दा कि फिर अच्छा इस एक इसके कागजों के उपर होता है इसमें क्या है कि कई कंट्रीज में जब आपके पासपोर्ट के पीसे लिखा होता है तब आपकी चेकिंग का लेवल थोड़ा श्राइब लोग फिर ना उसे थोड़ी डाउटफूल नजों से देखते स्पेशली गल्फ कंट्रीज में ना इसे पासपोर्ट काफी ही डाउटफूल नंजों से देखा जाता है तो इसीलिए कोशिश करें कि हमेश्य जब भी आपका पासपोर्ट बने वह नॉनीर पासपोर्ट बने जीना लोग का अगला कोगा कि यार मेरा एकर पासपोर्ट तो मैं नौन इसी आर्ट करोना ओ हो सकता है क सबसे अच्छा तरीका सबसें अगर आप अपना लास्ट दो साल से टेक्स भर रहे हैं तो आप अपनी इंकम टेक्स की रिटर्न्स लगा सकते हैं लास्ट दो साल की तब आपका एसी-एर पास्पोर्ट जो कट जाता है चाहे तो अपने स्टेट कांशल वॉकेशनल से आपने ट्रेनिंग करी हो नैश हो भले आप अपना income tax जो है वो निल का फाइल कर रहे हैं आप अपने पास्पोर्ट से इस तरीके दे लोग का ली भी हैगा कोई रस्ता आप खेती बाड़ी करने खेती बाड़ी जो अग्री कल्चर होता है यह non-taxable income कर दो कम होती है बट उसके गेंच में दो फाइल करनी ही होती है इंकम टेक्स चाहे तो अड़ी जीरो यह ऑगे है जीरो ही नहीं क्यों नहीं हो आपकी बट आप दो साला का अपना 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 इस यह हट जायागा पासपोर्ट से छीक है मतलब यह भी कि जरूरी गाल तुसी साननों दसी है कि चाहे तो अड़ा टेक्स जीरो प्रसेंट बने पर उनू पर दे रहो हना चलो बहुत शुक्री आशोख जी मैंनू लागदा कि तो अड़े वल्लों जड़ी दत्ती की जानकारी है पासपोर्ट आली ते बहुत लो युनू अशोख सिंग दी गालनू ते आंदे नाल सुनेया ता मैज की इन दे नाल कह सकता कि तुसी आ दो हजार पे ता बचाही सकतेयों दूसरा इसीया टू नौन इसीया राड़ा जड़े न दस्या कि कई अजयंट पंजाब पंजाब हजार पेल भी लेलन देया ओदे बारे भी तुसी त्यान देनाल देख्या होना ते ए जड़ी इंट्रिव्यू है तो अड़े बहुत ज़्यादा कम आओगी ते इस तो बाद हजे ए शुरुआत है क्योंकि सब तो पहली सीड़ी वीजा हासल करन दी पासपोर्ट ही हुंदी है जिस तरीके दिनाल अगए ते अगए जड़िया पौड़िया चड़ दिया ने ता एसे तरीके दिनाल असीय शोक सिंग हो रहा तो जानकारी लेके तो अज़े तक पहुंचाओ द झाल